Hello everyone, welcome to Study Rumble. I am Tushar and इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे हमारी नेशनल फर्टिलाइजर लिमिटेड की जो इस साल वैकेंसी है उसके बारे में। सो ओवरऑल अराउंड 180 अराउंड वैकेंसी आई आपकी Junior Engineer Assistant ग्रेड 2 की। और यहाँ पे खास बात क्या है, एक वैकेंसी ऐसी है जिसमें हमारे जो नॉर्मल BSc Graduates हैं वो Apply कर सकते हैं, जिन्होंने पीसीएम से ग्रेजुएशन किया हो, ठीक है, वो Apply कर सकते हैं, एलिजिबल है इसके लिए। और हर एक चीज़ लाइक क्या आपकी इंपॉर्टेंट डेट्स हैं, क्या Eligibility Criteria है, क्या आपका Selection Procedure है, क्या आपका लाइक ऑनलाइन एग्जामिनेशन में आने वाला है, हर एक चीज़ मैं आपको यहाँ पे क्लियर कर दूंगा। सो आपको फिर किसी और वीडियो फिर किसी और चीज़ को देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी और सारी चीज़ें मैं आपको इनका जो डिटेल नोटिफिकेशन आया, ऑफिशियल नोटिफिकेशन, उससे मैं आपको बताऊंगा। सो बिल्कुल जेन्युइन होने वाला है, ओके सब कुछ। तो ऑल राइट स्टार्ट करते हैं। सो एनएफएल आपका एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अंडरटेकिंग और एक मिनी रत्ना कंपनी है, पीएसयू है ये गवर्नमेंट की, ठीक है। टोटल 5 प्लांट्स हैं आपके एनएफएल के, 2 पंजाब में है, एक हरियाणा में और 2 हैं आपके मध्य प्रदेश में। तो जो भी आपकी ज्वाइनिंग होगी, अगर आप सक्सेसफुली सारी चीज़ों को लाइक क्रैक डाउन करते हैं तो इन्हीं 3 स्टेट्स में होगी, ठीक है। पंजाब में भटिंडा नांगल में है, पानीपत हरियाणा में है और आपका एक विजयपुरी यूनिट है जो आपका गुना मध्य प्रदेश में है, ठीक है। चलिए अब देखते हैं क्या क्या वैकेंसी आई है। सो देखिए मेन हम जो बात करेंगे यहाँ पे बात करेंगे Junior Engineering Assistant ग्रेड 2 प्रोडक्शन वाले के बारे में, ठीक है। और भी हैं इसमें, जैसे इंस्ट्रूमेंटेशन का है, इलेक्ट्रिकल का है, इलेक्ट्रिकल का एक और है ग्रेड 1, और भी वैकेंसी है, बट हम मेन बात करेंगे Junior Engineer Assistant ग्रेड 1 प्रोडक्शन के बारे में, क्योंकि ज़्यादातर बच्चे इसी के लिए Apply करने वाले हैं और ज़्यादातर वैकेंसीज भी इसी के लिए आई हैं, ठीक है। और फ़ायदा क्या है इसको, इसमें लाइक एक अच्छी बात क्या है कि जो नॉर्मल BSc Graduates हैं, जिन्होंने normal PCM physics chemistry math पढ़ा हुआ है अपने ग्रेजुएशन में, वो इसमें Apply कर सकते हैं, ठीक है। सो जो इनका पानीपत यूनिट है जो हरियाणा के अंदर है, वहाँ पे देखिए जो Junior Engineering Assistant ग्रेड 2 है प्रोडक्शन में, इसका पे स्केल देखेंगे आप 23,000 से लेके 56,500 का है और नंबर ऑफ वैकेंसीज टोटल 40 है, यूआर की 19 है यहाँ पे और एससी की 7 है, एसटी की कोई वैकेंसीज नहीं है इसमें। ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर ध्यान रखेंगे, नॉन एनसीएल यानी नॉन क्रीमी लेयर की है 10 और ईडब्ल्यूएस की है 4। तो अगर कोई जनरल कैंडिडेट है जो यूआर कैटेगरी से आता है ईडब्ल्यूएस में फॉल करता है तो टोटल 19 प्लस 4 23 वैकेंसीज पर फाइट कर सकता है। इस तरीके से आप सोच सकते हैं इसको, ठीक है। और इसके लिए जो बेसिक एजुकेशनल क्वालिफिकेशन मांगी गई है असेंशियल जो है वो है बीएससी विद पीसीएम। तो अगर आपके पास ये तो आप Apply कर सकते हैं। इसके अलावा डिप्लोमा है अगर आपके पास 3 साल तो भी आप Apply कर सकते हैं, ठीक है। बाकी देखिए जो Junior Engineering Assistant ग्रेड 2 है इंस्ट्रूमेंटेशन का, इसका भी ग्रेड जो है पे स्केल है वो सेम है। Junior Engineering Assistant ग्रेड 2 इलेक्ट्रिकल का भी सेम है। यहाँ पे देखिए जो इलेक्ट्रिकल ग्रेड 1 है इसका थोड़ा सा ग्रेड कम है, ठीक है। और बाकी लोको अटेंडेंट की भी यहाँ पे वैकेंसीज हैं, तो ये आप देख सकते हैं। बाकी वैकेंसीज में हमारा मेन फोकस अभी क्या है कि हम फोकस करेंगे प्रोडक्शन वाले पे। तो भटिंडा में देखिए 26 वैकेंसीज आई हैं, 12 यूआर की हैं, ईडब्ल्यूएस की 2 हैं, ठीक है। अगेन अगर हम आगे चलें तो विजयपुरी जो आपका मध्य प्रदेश में यूनिट है वहाँ पे देखिए 21 वैकेंसीज निकली हैं प्रोडक्शन वाले की, ठीक है। और इसमें दस यू आर की हैं और दो हैं ई डब्ल्यू एस की। तो आप कह सकते हैं अच्छी खासी ठीक ठाक वैकेंसीज है, क्योंकि देखिए जो वैकेंसीज है ना इनमें बहुत एक तो लिमिटेड बच्चे अप्लाई करते हैं, फिर यहाँ पे कुछ ना कुछ एजुकेशनल क्वालिफिकेशन फंसती है। बट इस बार क्या है, नॉर्मल BSc Graduates Apply कर सकते हैं इनमें, तो एक अच्छी बात भी है। और देखिए इस तरीके की वैकेंसीज में होता है कि जो रीजनल बच्चे होते हैं, जैसे मान लो एमपी है तो एमपी में उत्तर प्रदेश के बच्चे भर देंगे, थोड़े बहुत बिहार के भर सकते हैं। ऐसा नहीं कि पूरा भारत फॉर्म भरेगा एक ही पर्टिकुलर जगह के लिए। ऐसी मान लेते हैं पानीपत वाला जो फॉर्म है, ऊपर के जम्मू कश्मीर के, उत्तराखंड के बच्चे, साइड वाइड के स्टेट के बच्चे भरेंगे पूरे। ऐसा नहीं कि हर एक स्टेट का बच्चा यहाँ पे फॉर्म भरेगा या फिर नॉर्थ ईस्ट ईस्ट का कोई बच्चा फॉर्म भरेगा। तो एक इसमें आपको एडवांटेज मिलता है कि कॉम्पिटिशन एज कंपेयर टू जो नेशनल लेवल एग्जाम्स हैं एसएससी वगैरह, उनसे थोड़ा सा लाइट मिलेगा यहाँ पे। चलिए ये तो हो गई वैकेंसीज का डिटेल भाई कितनी कितनी है। बाकी अब देखते हैं एज वगैरह का क्या सीन है। अच्छा यहाँ पे देखिए एक मार्केटिंग डिवीजन की भी एक पोस्ट आई है, अगर किसी ने बीएससी इन एग्रीकल्चर किया है वो इसके लिए अप्लाई कर सकता है, ठीक है। बाकी चलिए आगे देखते हैं एज वगैरह का क्या है। हाँ एक इंपॉर्टेंट डेट जो यहाँ पे आप सबको पता होना चाहिए, थर्टी नाइन ट्वेंटी ट्वेंटी वन। तो जो भी आपके एसेंशियल क्वालिफिकेशन होने वाले हैं, एज क्राइटेरियाज होने वाले हैं, वो सभी थर्टी नाइन ट्वेंटी ट्वेंटी वन तक के होने, उससे पहले के होने चाहिए या फिर उस तारीख तक के होने चाहिए। उसके बाद अगर मान लेते हैं आपकी कोई डिग्री आ रही है, उसके बाद अगर आपकी कोई एसेंशियल क्वालिफिकेशन कंप्लीट हो रही है तो आप इसके लिए एलिजिबल नहीं माने जाएंगे, ठीक है। अब देखते हैं थोड़ा सा डिटेल में भाई क्या क्या है इसका एजुकेशन क्वालिफिकेशन और एज वगैरह, ठीक है। सो जो जूनियर इंजीनियरिंग आपका असिस्टेंट ग्रेड टू है प्रोडक्शन का, इसमें आपकी मिनिमम एज एटीन है, मैक्सिमम थर्टी है। हर एक के लिए आपकी रखी गई है लगभग, ठीक है, आप देख सकते हैं हर एक के लिए यही है एटीन और थर्टी। बाकी क्वालिफिकेशन देख लीजिए, regular BSc with PCM physics chemistry math with fifty percent marks for general OBC EWS और बाकी एससी एसटी के लिए फोर्टी फाइव परसेंट। ये हर जगह का क्राइटेरिया, कोई भी डिग्री डिप्लोमा हो, fifty percent for general OBC EWS and forty five percent for SC and ST candidates, okay. इसके अलावा देखिए अगर आपका सीए नहीं है तो आप तीन साल का अगर आपका डिप्लोमा है केमिकल इंजीनियरिंग में, वो भी आप अगर आपके मतलब अगर आपके पास है तो उससे भी आप अप्लाई कर पाएंगे। इसके अलावा देखिए जो आपका इंस्ट्रूमेंटेशन का है उसमें क्या मांगा है, तीन साल का diploma in instrumentation, instrumentation control में हो तो भी बात बन जाएगी, इलेक्ट्रॉनिक्स और इंस्ट्रूमेंटेशन में तो भी बात बन जाएगी, और इस तरीके से और भी चीज़ें लिखी हुई हैं, आप पढ़ भी सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो अगर आपके सी एस है तो आप बात बन जाएगी, आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। इस तरीके से और भी वैकेंसीज जैसे इलेक्ट्रिकल वाला है तो इसमें आपका तीन साल का डिप्लोमा मांग लिया है इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स में जैसे जनरली जो होता है तीन साल वाला, वो अगर आपके साथ आप अप्लाई कर पाएंगे तो इस तरीके से आप चेक कर लीजिएगा अगर आप किसी और पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। बाकी जो इंपॉर्टेंट चीज़ें डेट वगैरह मैं आपको बताऊंगा सभी के लिए वो कॉमन है क्योंकि, ठीक है। सो ये तो हो गया। बाकी जो हमारे जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के कैंडिडेट्स हैं उनको दो सौ रुपये की एक नॉन रिफंडेबल फीस पे करनी पड़ेगी अप्लाई करने के लिए। एस सी एस टी के लिए ये फॉर्म बिल्कुल फ्री है तो वो अप्लाई कर सकते हैं फ्री में इसको, ठीक है। बाकी जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए दो सौ रुपये आपकी फीस लगेगी, ठीक है, जो कि नॉन रिफंडेबल। ऐसा नहीं कल को आप कहेंगे जी मैं पेपर देने नहीं गया तो मेरे को वापस करो, ऐसा नहीं है।
आपको पता होगा कि जो एनटीपीसी होता है उसमें पाँच सौ रुपये जाती है, सौ रुपये आपको कट जाते हैं अगर आप पेपर देने जाते हैं, बाकी चार सौ वापस आते हैं। तो इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है, कहीं आप सोच रहे हैं ऐसा कुछ है, कुछ नहीं है, ठीक है। रिजर्वेशन अगेन वही है, जो प्रॉपरली आपके रिलैक्सेशन वगैरह होते हैं, एज वगैरह के आपको जनरली जो मिलते हैं वो सारे यहाँ पे मिलेंगे ही मिलेंगे, तो वो आप एक बार रीड आउट कर लीजिएगा अगर आपको रिलैक्सेशन चाहिए। बाकी चलिए आगे देखते हैं और आगे और चीज़ें देखते हैं, जैसे पे एंड पर्क्स देखिए यहाँ पे बहुत कमाल के दे रखे हैं। सो देखिए जो आपको बेसिक पे मिलेगा वो तो एक आपका पे है ही अलग से। इसके अलावा देखिए इंडस्ट्रियल डीएनएस अलाउंस, ये थोड़ा सा डीएनएस अलाउंस जो आपका नॉर्मल मिलता है उससे थोड़ा ज़्यादा मिलता है आपको एक दो परसेंट, ये अच्छी बात है। एच आर ए मिलेगा या फिर कंपनी अकोमोडेशन मिलेगा। आपको बता दूं जिनकी कंपनी अकोमोडेशन होते हैं, हमारी जो मिनीरत्ना कंपनीज है, नवरत्ना कंपनीज के काफ़ी अच्छे होते हैं, आराम से दो बी एच के आपको मिल सकता है अगर कंपनी से मिलेगा तो, ठीक है। इसके अलावा जो अदर परक्विसाइट्स और अलाउंसेज मिलेंगे आपको, बेनिफिट्स भी मिल जाएंगे, लीव एनकैशमेंट वगैरह के, मेडिकल फैसिलिटीज सारी मिलेंगी, परफॉर्मेंस रिलेटेड भी आपको कुछ ना कुछ पे मिलेगा, और आपको जो पी एफ वगैरह कटता है वो तो मिलेगा ही मिलेगा, आपका एन पी एस वगैरह सब यहाँ पे आपको मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। तो ये भी एक अच्छी चीज़ है। इसके अलावा देखिए Selection Procedure के आपको Apply करना है ऑनलाइन, आपके ऑनलाइन एप्लीकेशन शुरू हो चुके हैं इक्कीस अक्टूबर से लेके और आपके दस नवंबर तक ये चलेंगे और दस नवंबर साढ़े पाँच बजे तक आप ये भर पाएंगे, ठीक है। इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके आप कहेंगे तो मैं लिंक आपको कमेंट सेक्शन में और डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा इसका, ठीक है। इसके अलावा देखिए आगे आपका क्या है, जो आपके डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करने हैं वो यहाँ पे दे रखे हैं, पूरी लिस्ट है कि डेट ऑफ बर्थ आपको अपना अपलोड करना है, या तो टेंथ की मार्कशीट या फिर कोई भी आपका जो मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट होता है वो आपको अपलोड करना पड़ेगा, जैसे S S L C, S S C वगैरह के होते हैं। इसके अलावा एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के प्रूफ आपको अपलोड करने होंगे, जो भी आपका डिग्री डिप्लोमा है, टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट, वो सब। अगर आपका कहीं एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आपने अगर शो करते हैं तो वो आपको यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा। बाकी फोटो साइन वगैरह तो आपका एक बेसिक चीज़ है। अगर आप ई डब्ल्यू कैटेगरी से तो आपको ई डब्ल्यू सर्टिफिकेट, बाकी अगर S C S T O B C category से भी अगर आप है तो उसका भी आपको सर्टिफिकेट यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि आप बाद में शो करें, अभी अपलोड करना पड़ेगा। और टू हंड्रेड के बी साइज रखा गया इन सभी सर्टिफिकेट्स के लिए। बाकी आइडेंटिटी प्रूफ आपको एक अपलोड करना पड़ेगा, आधार कार्ड वगैरह आप अपलोड कर सकते हैं, सभी के पास रहता है। बाकी फोटोग्राफ सिग्नेचर का जो साइज है वो आपको फिफ्टी और ट्वेंटी के बी रखना है, फोटोग्राफ का फिफ्टी के बी और साइन का ट्वेंटी के बी के अंडर। और बाकी मैंने आपको बताई थी सबके दो सौ के बी के साइजेस यहाँ पे हैं। आप पहले से रेडी रखेंगे तो ज़्यादा आसान रहेगा आपके लिए फॉर्म फिलअप करना, नहीं तो कई बार क्या होता है हम भरने बैठते हैं, देखते हैं बाद में पाँच सौ के बी मांगा, कहीं पे पचास के बी मांगा है, तो आप पहले से सेट कर लें सारे साइजेस को कि भाई फिफ्टी के बी के अंडर कहाँ चाहिए, ट्वेंटी के बी वाला कौन सा चाहिए और टू हंड्रेड के बी वाला साइज मेरे को कौन सा चाहिए, ठीक है। इसके अलावा देखिए जो ऑनलाइन एग्जामिनेशन होगा आपका इसके लिए वो कैसे होने वाला है, तो देखिए कैंडिडेट्स को इन्होंने बोला है कि अपीयर होना पड़ेगा, कंप्यूटर बेस्ड ऑब्जेक्टिव टेस्ट, ठीक है, चार ऑप्शन होंगे वैसा टेस्ट है, ठीक है। एडमिट कार्ड इसके आपको ऑलरेडी पहले ही दे दिए जाएंगे और दस या बारह दिन पहले, पंद्रह बीस दिन पहले, ठीक है, उसके अकॉर्डिंगली। बाकी सेंटर्स देख लीजिए कहाँ पढ़ने वाले हैं, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट एक चीज़ है, क्योंकि काफ़ी सारे बच्चे क्या करते हैं Apply कर देते हैं, सेंटर्स को इतना सेंसफुली चूज नहीं करते, बाद में क्या होता है सेंटर बहुत दूर पड़ जाता है तो वो एग्जाम देने भी नहीं जाते। ये अभी मेरे साथ हुआ है, मैं बताता हूँ आपको अपना पर्सनल केस। मैंने आरपीएससी का फॉर्म भरा जो आपके राजस्थान आरएएस आया था अभी, ठीक है, एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज का, और मेरा जो अब सेंटर पड़ा वो बीकानेर के आसपास पड़ गया, मैं रहता हूँ दिल्ली में, तो मैं जा ही नहीं रहा पेपर देने, जबकि मेरी तैयारी भी ठीक ठाक थी। मैंने यूपीपीएससी को प्रेफरेंस दे दी कि चलो ये दे देते हैं, बट अब मैं राजस्थान देने नहीं जा रहा।
ओनली रीज़न क्या है कि भाई बहुत दूर पड़ गया, मैंने सोच समझ के सेंटर्स तक फिल नहीं किए, जल्दबाजी में फिल कर दिए थे, ठीक है। मैंने एक सेंटर बीकानेर डाला, उन्होंने बीकानेर ही पकड़ लिया मेरा, जबकि लास्ट मेरी चॉइस थी, मैंने पास के डाले थे वो उन्होंने पकड़ा ही नहीं। तो ये आप सेंसिबली थोड़ा सोच के बने। सेंटर्स हैं आपके जम्मू कश्मीर, चंडीगढ़, दिल्ली एनसीआर, भोपाल, हैदराबाद, बॉम्बे, चेन्नई, जयपुर, अहमदाबाद, भुवनेश्वर, रांची, बाकी आप पढ़ लीजिएगा, लखनऊ वगैरह। तो मेरा कहने का बस इतना मतलब है कि जो आप सेंटर्स डालें ना वो ऐसे डालें जो आपके सिटी या आपके स्टेट के बहुत पास हो। जैसे मान लेते हैं दिल्ली एनसीआर है तो हरियाणा में मान लेते हैं कोई बहुत अंदर से बच्चा नहीं आ रहा, बहुत पास का बच्चा ही है, तो वो दिल्ली एनसीआर डाल ले, जैसे हरियाणा के एडजॉइनिंग सिटीज़ का है। मान लेते हैं थोड़ा हरियाणा में डीप में कहीं रहता है तो चंडीगढ़ भी चूज़ कर सकता है, समझ रहे हैं? इस तरीके से आप सेंटर चूज़ कर सकते हैं। या फिर मान लेते हैं कोई पंजाब में ऊपर की तरफ रहता है तो जम्मू कश्मीर चूज़ कर सकता है, क्योंकि जम्मू कश्मीर में जो मेजर सेंटर्स पड़ते हैं आपके नीचे की तरफ जो मेजर सिटीज़ हैं उनमें पड़ते हैं, ऊपर ऐसा नहीं कि कतई बर्फीले इलाके में पड़ जाएगा सेंटर। तो आप चूज़ करें थोड़ा वाइज तरीके से, ओके। इसके अलावा देखिए एक चीज़ मैं आपको बता दूं, काफ़ी सारे एग्जाम्स में क्या होता है, जो S C S T candidates होते हैं उनको टी ए दिया जाता है, यानी ट्रैवल ट्रैवल अलाउंस दिया जाता है। तो यहाँ पे आपको कोई भी ट्रैवल अलाउंस नहीं दिया जाएगा, साफ साफ लिखा है candidates have to make their own arrangement for travelling, lodging and boarding for appearing online test, okay, no TA will be paid in this regard. साफ साफ लिखा हुआ है, तो आप ये ना सोचिए कि S C S T candidates को कुछ मिलने वाला है, तो वो पहले प्रिपेयर रहें, ठीक है, कि आपको खुद से अरेंजमेंट करना है। इसलिए फिर से कह रहा हूँ बहुत वाइजली चूज करें कि आपको कहाँ सेंटर डालना है, क्योंकि कई बार क्या होता है बहुत पैसे लग जाते हैं आने जाने में भी और बच्चों की तैयारी नहीं होती, और मैंने देखा इस तरीके से काफ़ी बार, तो थोड़ा वाइज तरीके से। इसके अलावा देखिए ऑनलाइन टेस्ट का सिलेबस क्या है, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये आपको पता होना चाहिए। तो आपको ऑनलाइन टेस्ट होना दो पार्ट होंगे, इसमें होगा आपका डिसिप्लिन पार्ट, जैसे आपका मान लेते हैं जो ग्रेजुएशन मांगिए तो पीसीएम से आपके क्वेश्चन मिलेंगे आपको, यानी फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स से, और एक पार्ट होने वाला आपका एप्टीट्यूड रिलेटेड, ठीक है, जिसमें आपका रीजनिंग हो गया, इंग्लिश हो गया, जीएस हो गया, ये सब आएगा, ठीक है। जो मीडियम ऑफ टेस्ट उन्होंने साफ साफ बोला है दो भाषाओं में रहेगा, हिंदी और इंग्लिश में रहेगा। ड्यूरेशन ऑफ टेस्ट दो घंटे रहने वाली है और जो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन है वन फिफ्टी रहेंगे, जिसमें आपको जो सौ क्वेश्चन है ये आपके मिक्स रहेंगे, जो भी आपका कोर्स ऑफ करिकुलम रहा है या फिर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के हिसाब से जो भी आपका डिसिप्लिन बन रहा है उसके हिसाब से आपको यहाँ पे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे सौ क्वेश्चन। और बाकी जो पचास क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहा है वो मिलेंगे आपको general English, quantitative aptitude, reasoning और जनरल नॉलेज या फिर अवेयरनेस आप कह सकते हैं, ठीक है। एक अच्छी बात क्या है, कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तो जो बाकी देखिए पचास क्वेश्चन मुझे पता है सब बच्चे धुरंधर हैं, सब बच्चे एसएससी की तैयारी कर रहे हैं, सब बच्चे बैंकिंग कर रहे हैं, वो भर देंगे तो वो पचास क्वेश्चन कर लेंगे, लेकिन बाकी जो सौ क्वेश्चन है उसमें थोड़ी सी दिक्कत फंस सकती है, क्योंकि काफ़ी सारे बच्चों को पाँच पाँच साल हो गए तैयारी करते हुए, तीन तीन साल, चार चार साल हो गए। तो वहाँ पे मैं उनको ये सजेस्ट करूँगा कि थोड़ा सा आप देख लें एक बार, क्योंकि बहुत सिंपल पेपर रहता है। जो मेरा एक्सपीरियंस है इस तरीके के एग्जाम में ये रहा है कि जो इस तरीके के डिसिप्लिन वाला सेक्शन होता है उसमें बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं पूछते, क्योंकि देखिए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आ रहे हैं, तो यानी बहुत ऐसा पूछेंगे कि जो आपको चलता फिरता आप पढ़ते रहें और आपको याद होता रहे, तो ऐसा कुछ आएगा चलता फिरता टाइप, ऐसा नहीं कि बहुत डीप में जाकर कुछ पूछ लेंगे। तो एक बार आप देख लें, बाकी सौ क्वेश्चन में देखिए तुक्का आप मार सकते हैं क्योंकि कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। तो हो सकता है अगर आपने सौ के सौ भी तुक्के मारे और आपके चालीस ठीक हो जाए, क्योंकि इतना तो भाई परसेंट रहता है ना आपका तुक्का सही होने का। और वैसे तो मैं कहूँगा कि तुक्का वही मारे जहाँ पे आपके दो ऑप्शन आपको लगता है कि हो सकते हैं बिल्कुल एलिमिनेट, और फिर दो में रह जाता है तो फिफ्टी फिफ्टी के चांसेस रह जाते हैं, ठीक है। एनीवेज ये तो हो गया Selection Procedure के बारे में देखते हैं।
Being a group C post है तो कोई भी इंटरव्यू यहाँ पे नहीं होगा, साफ साफ लिखा गया है कोई इंटरव्यू नहीं होगा इस पोस्ट के लिए। केवल जो आपका मार्क्स आएंगे आपके ऑनलाइन टेस्ट में उसके बेसिस पे आपकी मेरिट बनाई जाएगी और उसके बाद आपके जो भी सर्टिफिकेट्स हैं उनको वेरीफाई किया जाएगा। इसके अलावा वे मैंने बता ही दिया कि वन फिफ्टी मार्क्स का पेपर होगा और हर एक बच्चे के लिए ये ज़रूरी है कि वो क्या लाए फिफ्टी परसेंट मार्क्स लेके आए या उससे ज़्यादा, ताकि उसकी कॉपी चेक हो सके एटलीस्ट, क्योंकि जो कैटेगरी वाइज मेरिट बनेगी वो उन्हीं बच्चों की मिलेगी जिन्होंने एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट तो स्कोर किया गया हो, ठीक है। बाकी परफॉर्मेंस ऑफ ऑनलाइन टेस्ट उन्होंने बता ही दिया कैसे प्रिपेयर करेंगे, मेरिट वाइज प्रिपेयर कर लेंगे जो भी होगा, ठीक है। और हर एक कैटेगरी के लिए general, E W S, U R, O U R तो जनरल ही हो गया आपका, एस सी एस टी सबके लिए क्या होगा, एक अलग से मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी, ठीक है। सो ये था हमारा पूरा। इसके अलावा देखिए जो सेलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं उनको मैंने बता ही दिया था पहले कि इन्हीं पांच यूनिट्स में जॉब करने को मिलेगा। हाउएवर होगा क्या कि जो आप पहले यूनिट में चूज करेंगे कि भाई मैं इस यूनिट के लिए अप्लाई कर रहा हूँ, आपको पहले उसी में डाला जाएगा। बट अगर इनको जरूरत पड़ती है कि आपको किसी यूनिट यूनिट में भेजा जाए तो वहाँ पे आपको भेज सकते हैं। ऐसा आपके पास ऊपर कंपल्शन नहीं है कि आप वहीं काम करेंगे, आपको ऑल ओवर इंडिया कहीं पर भी जिनके यूनिट्स हैं वहाँ पे भेजा जा सकता है as per the requirement, okay. इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट चीज़ देख लीजिए जो मैं यहाँ पे बताना चाह रहा हूँ, बाकी सारी बातें अगर आपने नहीं भी सुनी एक बार वो चल जाएगा क्योंकि आप फॉर्म भरेंगे, आप पढ़ते चलेंगे, फॉर्म में आपको पता चलती रहेंगी। लेकिन ये जो बातें पता होनी चाहिए कि जो कैंडिडेट सेलेक्ट होंगे उनको शिफ्ट्स में वर्क करना पड़ेगा राउंड द क्लॉक, क्योंकि जो प्लांट्स हैं twenty four twenty four hours work करते हैं और सातों दिन काम करते हैं। तो यार ऐसा नहीं कि एक बंदा सारे दिन काम करेगा, शिफ्ट्स लगेंगी, जैसे आठ आठ घंटे की शिफ्ट होती है तो आपको शिफ्ट्स में काम करना पड़ेगा, कई बार दिन में कई बार रात में काम करना पड़ेगा। तो अगर आप साइकोलॉजिकली तैयार हैं इस चीज़ के लिए कि हाँ भाई मैं रात में काम कर सकता हूँ तो ही आप इसके लिए अप्लाई करें। एक बार क्या होता है, वैसे मैंने देखा है कुछ बच्चों ने रेलवेज के लिए अप्लाई किया, अब उन्हें शिफ्ट में काम करना पड़ा, वो दुखी हो रहे हैं। तो भाई ऐसा ना हो कि आप भी दुखी हो बाद में, एक बार पहले पढ़ लीजिए सारी चीज़ें और खुद को लाइक पक्का कर लीजिए कि हाँ भाई मुझे अप्लाई करना है, मैं तो कर लूँगा रात में काम, तो तभी आप इसमें अप्लाई करिएगा, ठीक है। सो ये था इंपॉर्टेंट सारे आपके लिए इंस्ट्रक्शंस जो मुझे बताने थे। बाकी देखिए आप समझदार हैं, आपने पहले ही बहुत सारे एग्जाम्स दिए हैं कि भाई और क्या बेसिक चीज़ें लाइक एग्जाम सेंटर में फ़ोन नहीं दे जा सकते, ये नहीं कर सकते, चीटिंग करते हुए पकड़े गए तो बाहर हो जाओगे, ये सब तो बेसिक बात है, ये तो आपको पता ही है। अप्लाई कैसे करना तो मैंने बता दिया। इंपॉर्टेंट डेट्स आपकी ये नहीं भाई, cut off date for recognising eligibility for all purposes क्या है thirty nine twenty twenty one. Date of application जो शुरू हो गए हैं आपके ऑनलाइन एप्लीकेशन इक्कीस से शुरू हो गए इसी मंथ की, यानी इक्कीस आपका अक्टूबर, और आपकी जो लास्ट डेट है वो है आपकी टेंथ ऑफ नवंबर। तो मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आप सभी की जो भी डाउट्स है इसके रिगार्डिंग मैंने यहाँ पे क्लियर कर दिए होंगे। बाकी अगर कोई और भी डाउट है आपका कि भाई किसी कोई और चीज़ आपको पूछनी है, किसी और चीज़ के रिगार्डिंग, कोई सर्टिफिकेट के रिगार्डिंग, आप मेरे से पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा and keep preparing for your exams.